प्रति। कोई मानवता बिहार के प्रति नहीं है नीतीश कुमार उनका बयान शर्मसार कर रहा है बिहार को। बिहार के लिए मुख्यमंत्री अब दुर्भाग्यपूर्ण हो गए। और यदि आप कहेंगे कि जहरीली शराब से हुआ तो आप लोगों के भी खिलाफ एफआईआर करें। मैं आपके माध्यम से सरकार से जानना चाहता हूं, किस कानून के तहत आप एफआईआर करोगे?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar InShots. मैं हूं आपके साथ रोहित। आपको बता दें कि बीते दिन Chhapra और सिवान में जहरीली शराब पीने से कई लोगों की मौत हो गई। उसके बाद जो विपक्ष है लगातार सत्ता पक्ष पे हमलावर है और विपक्ष के तरफ से मुआवजा की मांग की जा रही है कि जो लोग भी मरे हैं उनके परिवार को मुआवजा दिया जाए। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साफ साफ कहा था कि जो पिएगा वो मरेगा, मुआवजा नहीं दिया जाएगा। अब इन तमाम चीज़ों को लेकर बिहार विधान परिषद के जो नेता प्रतिपक्ष है samrat chaudhary मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला और क्या कुछ कह रहे हैं आप देखिए इस वीडियो पे।
आज मैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आपके बीच में आया हूं कि पुलिस के द्वारा पिछले दो दिनों से हम लोग जीरो ग्राउंड जीरो पर गए। महामहिम राज्यपाल को भी जाकर हम लोगों ने इस बात को बताया और जिस तरह का बयान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का आया कि मुआवजा हम नहीं देंगे, ये पूरी तरह स्पष्ट हो गया कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रति कोई संवेदना नहीं रखते हैं बिहारियों के प्रति, कोई मानवता बिहार के प्रति नहीं है नीतीश कुमार जी। उनका बयान शर्मसार कर रहा है बिहार को। बिहार के लिए मुख्यमंत्री अब दुर्भाग्यपूर्ण हो गए हैं जिस तरह का बयान बोल रहे हैं। और उनकी पुलिस पूरे Chhapra में सभी जगह जाकर सभी मृतक परिवार को धमकाने का काम कर रहा है और कह रहा है कि आप कहिए कि हमारा परिवार का लोग ठंडा से मरा तो हम आपको मुआवजा देंगे। और यदि आप कहेंगे कि जहरीली शराब से हुआ तो आप लोगों के भी खिलाफ एफआईआर करें। मैं आपके माध्यम से सरकार से जानना चाहता हूं, किस कानून के तहत आप एफआईआर करोगे? शराब पीने वाला व्यक्ति मर गया, अब उसके प्रति संवेदना दिखाने की जरूरत है, उस परिवार के प्रति संवेदना दिखाए। छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनकी विधवा है, उनके माता-पिता हैं, तो इसकी चिंता करनी चाहिए। और नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री के रहते हुए छह बरस से बिहार में कानून है कि शराबबंदी होगा और शराब धड़ल्ले से बिक रहा, होम डिलीवरी हो रहा।
आपको तुलना करना है नीतीश बाबू, आप कहते हैं उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश की चर्चा आप और आपके मंत्री लोग कर रहे हैं। अरे भाई, उत्तर प्रदेश में शराबबंदी नहीं है, शराबबंदी गुजरात में है। गुजरात से तुलना कीजिए, आपने लगभग साढ़े छह लाख लोगों को जेल में बंद करके रखा है और जहरीली शराब से हजारों लोगों की मृत्यु हो गई। और इन लोगों ने सरकारी रिपोर्ट में क्राइम ब्यूरो ऑफ इंडिया को गलत आंकड़ा पेश किया। इन लोगों ने 16 से लेकर 20 तक मात्र 23 मृत्यु का भेजने का रिपोर्ट भेजा है, जो अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। एक एक दिन में तेईस तेईस लोग मर रहे हैं। और छपरा में तो बड़ा स्पष्ट है कि ये थाना से शराब स्प्रिट बिका, उसकी अवैध वसूली की गई, ना वहां के थानेदार पे कार्रवाई हो रही है, ना एसपी पे कार्रवाई हो रही है और ना मुख्यमंत्री के खिलाफ कार्रवाई हो रहा है। तो हम लोगों ने स्पष्ट तौर पर मांग किया है कि सारे प्रशासनिक स्तर पर काम हो, कार्रवाई हो और कोई विशेष टीम भी बनाने की मांग बार-बार हम लोग कर रहे हैं कि आप टीम बनाओ। पटना हाई कोर्ट के सिटिंग जज से इस पूरे मामले की जांच कराई। जब तक निष्पक्ष जांच नहीं होगा तब तक दोषी पता नहीं चल पाएगा और सभी परि-, परिवारों को मुआवजा मिले, सभी परिवारों को रोजगार की उत्पन्न करने की स्थिति बने, इस पर चिंता करना चाहिए। लेकिन सबसे चिंता का विषय है कि सभी परिवार के लोगों को डराने का काम किया जा रहा है, धमकाने का काम किया जा रहा है।
तो अभी आपने देखा जो बिहार विधान परिषद के जो नेता प्रतिपक्ष है samrat chaudhary, उन्होंने साफ साफ कहा कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ये बयान दिया कि मुआवजा नहीं ही दिया जाएगा, तो इससे साफ स्पष्ट हो गया कि बिहारियों के लिए उनके मन में कोई संवेदना नहीं है। और जिस तरीके से उन्होंने बयान दिया वो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। और वहीं आपको बता दें कि वो बिहार पुलिस पर आरोप लगाते हुए दिखे और साफ साफ कहे कि जो नीतीश कुमार की पुलिस है, जो लोग भी मरे हैं उनके घर जाकर ये बात बोला जा रहा है कि बोल दीजिए कि परिवार आपके ठंडा से मरे हैं तभी आपको मुआवजा दिया जाएगा। अगर बोलिएगा कि शराब पीकर मरे हैं तो मुआवजा नहीं दिया जाएगा। और भी क्या कुछ कह रहे थे samrat chaudhary, आपने इस वीडियो में देखा। बस इसी तरह की तमाम खबरों के साथ आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।